हेलो फ्रेंड्स स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल बूस्ट्रेकर्स माइट में आज का हमारा टॉपिक बहुत इंट्रेस्टिंग है रेफिलिशन यहनों ने भी तो हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और सब्सक्राइब जरूर करें तो आप बढ़ते हैं अप सब्सक्राइब थेंट लूपि तो क्या होता है कुलिंग कुलीं विश्वनगे करना और साथ ही साथ किसी भी इन संपरेचर को मैंटेन और कम कर देना किसले सुधान फीट तक मुझे तुम इसका काम करना होगा या कि से इसको थंदा होगा जब इसकी लिट को निकाल देंगे आई देखते हैं जब उपेसे इसमें आपने पहता हुआ है। ounce किसी सिस्टम को हीट दे वहाता है वहता है मेरा स्वर्स और जो छो सिस्टमस sık हीट को और रिसीव करें वहता है मेरा सेंख तो आ ये देखते हैं क्या यह सुझा है w legitimate के गौड़ाय करना तो में तंदा करने के लिए क्या करूंगा मैं इसके सारी हीट निकाल के किसे देदू हम आप इसरे वायर को सप्लाइब कर दूँए यानिकि जब इसकी निकाल दूँए या पहले से ठंडा है कुछ इसके कंपरिजन में इसका तेंपरिचर कम है T1 इस ग्रेटर दैन टीटू रखना ही क्या है एक मॉस्फिर आप वहादा है कुछрах थन्द सब्सक्राइब salah यसे ही निकालों इसके temperature को atmosphere इस temperature से below maintain रखना ही क्या होता है रुच्छो refrigeration होता है, आजिए देखता है कि इसमें रही लो temperature body यानि कि जो कम temperature में है अब मुझे इसकी हीट निकालने के लिए मुझे वर्क देना होगा, यानि के वर्क क्या होगा मेरा निकेटिव होगा, अब इसे वर्क देंके, वर्क देंके क्या होगा, ये इसकी सारी हीट निकालने के और इस हीट को निकालके हाई टेम्टरचर इसर वायर को सप्लाई कर दे इसकी हीट निकालने के लिए low temperature से high temperature पे हीट को भीजने के लिए हमें वर्क देना पड़ता है वर्क देना पड़ता है हमें वर्क दिया इसको W कितना दिया W Suppose sink से जो हीट निकली वो मेरी Q2 है Q2 और Q1 हीट का सप्लाई इस sink को तो वर्क दो हुआ मेरा W is equal to Q1 minus Q2 तो यह देखते हैं रेफिरेशन क्या होता है रेफिरेशन is the science of producing and maintaining the temperature below the surrounding atmosphere यानि कि एक ऐसी science है जो low temperature body के temperature को कम करती है साथी साथ उसे maintain करती है maintain कि किससे करती है atmospheric temperature से कम में maintain करती है तो low temperature body मेरी कौन सी है यह मेरी low temperature body है इससे इसकी heat निकालके इसके temperature को surrounding के temperature से कम कर देना क्या होता है बच्छो रेफिरेशन होता है और जिसके लिए जो device रहाई जाती है वो मेरी refrigerator कहलाती है तो बच्छो एक चीज़ बताँ रेफिरेटर क्या होता है रेफिरेटर एक ऐसी डिवाइज होती है जो low temperature body से heat निकालके high temperature body को supply करती है वो रेफिरेटर कहलाता है यानिके जो sink से heat निकाले और source को supply करते है तो यह heat निकालने के लिए हमें क्या देना पड़ता है वर्क क्यों देना पड़ता है वर्क क्यों देना पड़ता है वर्क क्यों देना पड़ता है Suppose मैं कहता हूं मुझे high temperature से high level से low level पे पानी को लेके आता है तो क्या कुछ चला जाएगा नहीं जाएगा उसके लिए घर में मोटर पंप का यूज करते हैं तभी तो हमें पंप क्या वर्ख देगा वर्ख देने की वज़े से को लो से हाई गया मेरा पानी इसी तरीके से हीट होता है अगर मुझे ये कमरा गरम करना है यालिके हाई हो दुसारे सुरज की तरफ और में लेकिन इसकी हीट मुझे बाहर निकाल नहीं है तो हीट निकालने की लिए मैं क्या लगाऊँगा इसकी हीट को बाहर निकाल लेगा और ये कमरा तंदा हो जाएगा तो एक बार फिट देखते हैं is the science of producing and maintaining the temperature below that the surrounding temperature एक और और करें के मैंने एक और definition लिखी हुँ यह जिए इसकी राइजिशन is the process of removing heat from low temperature body, यानिके low temperature body से heat को remove करना in order to maintain its temperature below the ambient temperature, ambient temperature क्या हाता है? atmospheric temperature, यानिके इसके temperature को atmospheric temperature से कम करना, जैसे हम freeze की बात करें मेरा freeze है, और यह इसका gate लगा है, यह low temperature body है, यह इसको ठंड़ा करना है अंदर से इख, ठंड़ा करने के लिए क्या करना preach, और यह इसकी heat को अउट बाहर निकालना पड़ेगा, अब यह तो this is low temperature body, यह मेरी low temperature body निए low temperature body हुई और high temperature बोडी क्या होगी मेरी? नीकि वहाँ मुझे हीट को सप्लाई करना है तो इसके तेमपरेचर को एकमोस्फेरिक्स तेमपरेचर से कम मेंटेन रखना ही क्या कहलाता है और जो डिवाइस इस प्रोसेस के लिए यूज की जाती है यानिके low temperature body से high temperature body पर heat को supply करने के लिए जो device का use किया जाता है वो बच्चो मेरी होती है refrigerator तो यहांने बता है आपको यह source है यह sink है heat को low temperature body यानिके sink जो कितने temperature पर रखवाया T2 पर और high temperature body यानिके source कितने temperature पर रखवाया T1 पर तो sink से heat कितने निकली Q2 Q2 को निकाल के कहा supply की बच्चो यह Q1 को supply कहा की T1 पर अब देखो work Q1-Q2 कैसे हुआ यह मेरा एक refrigerator system इसमें input is equal to output करके देखते हैं कि input is equal to output कितना है input is equal to output तो इस system में input क्या के चीछ है तो Q है Q2 है और एक work है तो Q2 और work input हुआ इसमें आउट क्या हुआ है system से भार क्या निकला Q1 is equal to Q1 अगर में यहां से W की value find out करें तो W is equal to हो जाएगा Q1 minus Q2 तो W बच्चो कितना है Q1 minus Q2 यह मेरी क्या है बच्चो Q2 जो heat ने low temperature body से लिका ली तो बच्चो आज इनने पड़ा reflection अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें comment करें share करें और चैनल को subscribe करना ना भोलें और घंटे का बटन जरूर दब है करेंगा